गुट बॉर्निंग एम्रीवन लाइफ ट्रेड एजूकेशन सीरीज में आप से भी लोगों का मैं स्वागत करता हूँ डेट है आज का 16 अब फैबुरी आज फ्राइडे है कल हम लोगों ने समवेर राउंड ये लेबल के आसपास में अर्ली मॉर्निंग पर एक ट्रेड करने का प्लान किया था अब मार्केट ने काफी टाइम तक जो हम लोगों को वेड कर वा है कल के मार्केट को अगर आप देखेंगे लेकिर मैंने कर दोड़ है and end में जाके हम लोगों को एक चोटा सा result देखने को मिला यहाँ पे आप लोगों को इस बात को समझना जरूरी है अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना देखें क्या होता है ना चैनल के breakout पे बहुत सारे लोग buying के लिए प्लान करते हैं और बहुत सारे operators सेलिंग के लिए भी प्लान कियो वे रहते हैं यहाँ पे कल के डे में प्रॉपर एक decision प्लान नहीं हो पाए यह level के आसपास में कि करना क्या है इसलिए market ने इतना silently behave कर दिया नहीं ज्यादा उपर गया और नहीं ज्यादा नीचे आये लिकिन end में एक छोटा सा momentum दिया अगर मैं आपको truly बताऊ न, as a option buyer इतना time तक hold आप नहीं कर पाएंगे 2-3 गंटे, 4 गंटे में आपका सारा का सारा premium डाउन हो सकता है इसमें आपका risk भी ज्यादा हो सकता है इसलिए as a option buyer इतना ज्यादा hold हम लोगों को नहीं करना है ठीक है, यहाँ पर ध्यान दखेगा आज कैसे हम लोगों काम करना है आउली time frame के accordingly चैनल का breakout हो रहा है आज हम लोग ना कुछ नया प्लान करने वाले हैं हम लोग चले जाएंगे सीधा यहाँ पर एक minute के time frame के accordingly हम लोग यहाँ पर analysis करने का try करेंगे क्योंकि कल market ने सायद momentum जो नहीं दिया होगा है उसका revenge आज market लेने का try करेगा early morning पर एक momentum दे देगा तो मैं यहाँ पर आज के day में try करूँगा एक minute के time frame पर काम करने का ठाकि मेरा trade जो है आदे एक घंटे में complete हो जाए चाहे जो भी होगा loss profit लेके हम लोग निकल जाएंगे लेकिन आज हम लोग उतना ज्यादा hold नहीं करने वाले हैं अगर एक minute के trade setup में मुझे loss हुआ तो कैसे loss हुआ क्या incidence हुआ हर एक चीज आपको देखने को मिलेगा वीडियो का आप लोग लास तक जरूर देखेगा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को एक like करके चैनल को support कर सकते हैं इसी type के educational content के लिए मेरे profit and loss पे मत जहिएगा मैं जो process follow कर रहा हूँ उससे मैंने किस तरीके से trade setup find out किया और मेरे क्या quantity management रहा अगर मेरा बरा loss भी होता है वो किसलिए हुआ ये सब चीज़े आप सीख सकते हैं So time हो रहा है 9 बच के 8 minutes यहां पे ना market आज एक बहुत बड़ा gap up शो कर रहा है कितना point का gap up है सबसे पहले हम लोग यहां पे चेक कर लेंगे gap up दे रहा market 96 मतलब बहुत बड़ा एक gap up दे रहा है अगर हम लोग थोड़ा सा चेक कर लेंगे hourly time frame के accordingly तो हाँ resistance के आज सपास में market है selling करने के लिए गर हम लोग plan out कर सके तो देखते हैं अगर setup वैसा मिलेगा selling के लिए ना तो selling के लिए जाएंगे ने तो क्या होगा ना early morning पे open होने के बाद थूरा बहुत flow motion के लिए market यहां तक आज सपास जा सकता है 22,125 अभी देखना परेगा किस तरीके से हम लोगों को setup वैगरा मिल पा रहा है और किस तरीके से market भी हब कर रहा है यह जो पूरा week गया ना दोस्तों हम लोगों का seriously बहुत अजीब सा week गया हम लोगों का profit तो चलिए हाथ में उतना आया नहीं हम लोगों का जिस भी तरीके से हम लोगों ने काम किया ना इस week हम लोगों ने lower channel formation के थुरू काम किया यह हपता हम लोगों ने lower channel formation के basis पे काम किया और यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो यह देखेंगे प्रॉफित अनली 11000 के profit है यह 11000 के profit में क्या होगा देश बताए यह पूरा week हम लोग यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं यहां पर हम लोगों का एक दिन लॉस भी तो हो गया था ना वो भी हम लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा यहां पर अगर आप देखेंगे तो यह देखिए हम लोगों का 21,000 तेक आसपास का लॉस गया और यह जो हम लोगों का लॉस रिकबर हुआ ना टरॉस यह देखिए 20 20887 मतलब थुरह सा profit कमी है ठीक है यह दो दिन दों चली चला गया हम लोगों का फिर बाकी दिन देखिए 532 का profit एंड कल वाला जो profit एड़ हुआ न वही जो है इसलिए यहां पर आपको green में शो हो रहा है वरना यह फिर यहां पर cost to cost या फिर कुछी profit नहीं शो होता तो यहां पर हमेशा ध्यान दखेगा दोस्तों जरूरी नहीं है कि हम लोग market में काम करने के लिए आये हैं तो हम लोग यहां पर बहुत ज़्यदा benefit करेंगे बहुत सरे ऐसे month आते हैं जिसमें हम लोगों का profit वगरा ऐसा नहीं मिल पाता है लेकिन फिर भी हम लोग काम अपना क सही रहेगा या फिर हम लोगों का buying के लिए जाना सही रहेगा ठीक है तो टाइम हो रहा है ना बच के 15 मिनाट open होते ही देखे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है market चले जाएंगे हम लोग सबसे पहले तो hourly time frame पे जो भी analysis होगा वो hourly time frame के accordingly हम लोगों का होने वाला है यहां पे कौन सा area पे है market यह देखे huge resistance area पे है market resistance लेके हो सकता है थोड़ा बहुत यहां पे नीचे को आ जाए बहुत easily ठीक है selling के लिए अगर हम लोग plan करेंगे तो उससे पहले market को setup वैसा देना पड़ेगा एक minute के time frame के accordingly चली थोड़ा बहुत यहां पे negativity show कर रहा market okay wait करेंगे देखत है setup किस तरगे से मिल पार है अगर हम लोग selling के लिए जाते हैं 22,000 का strike price यहां पर add करेंगे हम लोग 22,000 का call put दोनों का add करते हैं यहां पर previous strike prices को delete करेंगे हम लोग वन से मिनाट दोनों delete हो गया क्या 22,000 का call option चली positivity show कर रहा क्या positivity show करेंगे तो एक flow में market फिर उपर जाने का try करेंगे ध्यान रखेगा okay as per our finance retracement की एक minute बहुत ज्यादा fast होता है इसलिए quick से analysis करना बहुत ज्यादा important है recent low to high k accordingly 0.3 का एक area भी यहां पर यहां तक कि आसपास में एक easily market को support मिल सकता है so resistance भी अगर लेना चाहे न market तो यह हो सकता है 0.3 का आसपास में आने के बाद एकदम से हलका से पहले उपर जाए फिर रेजिस्टेंस ले यह भी पॉसिबल है ठीक है थोड़ा सा अब्जब करेंगे market को update करता हूं मैं आप लोगों को so time हो रहा है 9.21 थोड़ा बहुत देखी नीचे आ रहा है market अब कितना नीचे आएगा वो कहना मुस्किल है एक मिनिट का time frame है यह अभी थोड़ा बहुत नीचे आने का try कर रहा है market अगर हम लोग 22,000 के call option में 500 क्याइट करें 85,000 का capital यूज हो रहा है लेकिन अगर सही price पे नहीं आएगा तो कैसे लेंगे हम लोग इतना उपर में लेंगे and suppose लेने के बाद market नीचे आ जाए तो फज जाएंगा यहां पर बस वही दिक्कत है advance में कुछ quantity add करे advance में बोले तो रुके देखिए एक मिनट के time frame में loss कर लेना बहुत easy दोस्तों अगर मैं loss कर भी लूँ तो आप लोग सीखने है कोसिस कीजिएगा ठीक है ना यहां पर नीचे आ रहा है market ठीक है न 200 quantity अगर suppose add करते हैं तो क्या यह सही रहेगा थोड़ा सा advance म ना मैं 200 quantity का प्लान करूंगा अभी कितना नीचे आएगा वह कहना मुस्किल है 500 quantity मैंने यहांप add किया और भी quantity लेंगे हम लोग थोड़ा से अगर प्राइस सही मिल जाए देखिए एक मिनिट का टाइम फ्रेम है ना जो हम लोग प्लान किया है स्पोज यहां पर market आएगा तो लेंगे market नहीं आता है बहुत time एकदम से उसी level के आज सपास में आएगा and bounce कर जागा, एकदम से bounce कर जागा तो इसलिए मैंने यहाँ पे डाइसो क्वाइनटी add on कर दिया, यह लेवल के आसपास में यहाँ पे, ठीक है, अभी अगर suppose नीचे भी आता है ना, तो नीचे आने के दोरान में हम लोग यहाँ पे इसलिए मार्केट नीचे आ रहा है, समझेगा बात को ठीक है, अगर आप देखेंगे तो यह देखेंगे दोस्तो रजिस्टेंस ले रहा है मार्केट, लेकिन ज़्यादा घबराने की बात नहीं है रजिस्टेंस लेके क्या होता है ना, यह आवले टाम-फरेम का केंड़र है दिखेंगे जब भी कोई भी केंडल यहां पर फॉर्म होता है आप ने इस चीज़ को नो डाउन किया होगा जैसे यहां पर सब्पोर्स यह केंडल फॉर्म हो रहा है ठीक है कोई भी जब भी candle form होता है बरे time frame के according लिए form होते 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 न वो एक wix छोडता है wix छोड के body यहां तक जाता है तो यहां तक क्यों जाता है इसके अंदर वाले time frame में market उपर गया हुआ है एक minute पे इस तरीके से momentum आया हुआ है अब जाके ऐसा formation होता है अगर आप देखेंगे previous data में आप देखिए आपको समझ में आएगा यह चीज ठीक है चलिए उपर जाना तो start कर रहा है market यह देखिए अगर मैं आपको previous data देखा हूँ यह candle ठीक है एक retracement level मिला market उपर गया लेकिन ultimately market को नीचे ही आना था तो बड़े time को market ने respect कर लिया लेकिन छोड टाइम फ्रेम पे जिन लोगों ने टेक्निक अपना लगा के पैसा बना है उन लोगों ने पैसा बना लिया तो इसको कहते है deep chart analysis ठीक है ना इसको भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा यह देखिए विक्स छोरा मार्केट ने यह दिखे कैसे विक्स छोर रहा दिखे सेम इसी लिए मैंने यहां पर 200 कोईनटी आड़ाउन किया देखते हैं अभी कितना profit होगा नहीं होगा I don't know नीचे का प्राइस अगर मिलता तो ज्यादा सही रहता कंपेटेबल ही हम लोग यहां पर प्ले आउट कर पाते हैं अभी रिस्क मैनेजमेंट में तो हम लोगों का थोड़ा सदिक्कात आएगा लांग पोजिशन लिया हम लोगों ने सुम्वेर राउंड इसी लेबल के असपर इतना उपर कैसे ले लिया हम लोगों ने लेकिन मारकेट तो ऊपर जा रहा रहा हुआ बट प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है यहां पे काम करते है ना हम लोग दूसरे टैब में जरुधा काइट को ओप्विन कर लेंगे हां आचुका है हम लोगों का जरुधा काइट यहां पर प्रीमियम के चार्ट को भी एक बार ओपिन क कर लेना जरूरी है ठीक है चलिए premium के chart को देख लेंगे हम लोग किस तरीके से बीएव कर रहा है premium का chart अगर बढ़े गा ही नहीं तो कैसे benefit कम यह देखे यह देखे फस चुका यहां पर premium का chart हम लोगों का let's see what happened इस तरीके से फसना नहीं चाहिए दोस्तों और भी quantity हम हम लोग अड़ान करने का प्लान करेंगे तो बहुत मार्केट नीचे आ रहा है प्राइस अगर सही मिला यह देखे एकदम से बहुत क्विकली मार्केट नीचे आया है अच्छी बात है राइस क्विकली उपर जाएगा ना तो एजी लिए हम लोग कुछ बेनिफिट कमा सकते ह आसपास मैंने लेने का ट्राई किया, यहां पर क्वाइंट एड़ाउन किया, यहां पर क्वाइंट एड़ाउन किया, मैंने दोनों तरफ से क्वाइंट एड़ाउन किया, अभी कितना क्या प्रॉफित होगा, वो मार्केट के उपर में है, यहां पर हम लोग प्रीमियम के चा इसमें हम लोग analysis करते हैं, लेकिन यह जो chart हैं दोस्तों यह price, main जो पैसा देगा यही chart देगा हम लोगों को, तो इस chart को भी ध्यान में रखना जरूरी है, इसमें भी analysis थ्वरा बहुत होना जरूरी है, एक minute पे देखते हैं किस तरीके से एक बहुत कर रहा है, एक minute का time frame है, I don't प्रॉफिट में लेके जा पाऊंगा कि नहीं लेके जा पाऊंगा बहुत रिस्की है दोस्तों लेकिन अगर आप देखेंगे ना तो यह देखिए कितना एजी लिए एकदम से क्वीक मूव आगिया मार्केट में अब चली प्रॉफिट नहीं चल रहा है वह तो प्रीमियम का गलती है इसमें स्पॉट का चार्ट बोलेगा भाई मैंने तो आपको रिट्रेस्मेंट पे आपको एंटर करवा दिया अब आपका प्रीमियम नहीं बरहा उसमें मेरी गरेंटी नहीं ह उपर जाने के बाद थोड़ा बहुत यहां पर रुख सकते हैं मार्केट उसके बाद फिर चलना स्टार्ट करेगा है ना इसलिए प्रीमियम का इससे कोई लेना देना नहीं स्पॉट के चार्ट के हिसाब से वेट करेंग अपरेट करता हूं मैं आप लोगो टाइम हो रहा ह है 929 एंड यहां पे क्विकली मार्केट ने बहुत सही तरीके से FIB रिट्रिस्मेंट को फॉलो करके एक दम से उपर जाना स्टार्ट कर दिया है देखे प्रीमियम के अगर मैं बात करूं तो क्या प्रीमियम इंक्रीज हो रहा है हाँ थोड़ा बहुत इंक्रीज हो रहा है लेकिन प्रीमियम के पास में एक बहुत बड़ा फाइट है यह वाला हाई का इससे उपर जाना पॉसिबल नहीं है मतलब बहुत दीकत फेस करना पड़ेगा यह दे किस तरीके से प्रीमियम डाव ना गया इस प्रीमियम के चार्ट को बढ़ना पड़ेगा तब जाके कुछ उपर जाए हम लोगों का तब जाके हम लोग प्रॉफिट को बुक करने का प्लान करेंगे न दोस्तों अब यहां पर क्या प्रॉफिट बुक करेंगे हम लोग अभी बताईए कम से कम अटलिस थोरा बहुत उपर तो जाए यहां पर मोमेंटम तो दिया फिर भी मार्केट न लेकिन एक मिनट पर भी वही चीज हुआ अब मार्केट नीचे अगर आ गया तो इसमें एक मिनट के टैम फ्रियम का कोई गलती नहीं या मार्केट ऊपर चला गया अब प्रीमियम नहीं बढ़ा वह स्पॉर्ट का चार्ड उसका गारेंटी नहीं लेगा वेट करेंग अब करता हूं मैं आप लोग को हम लोगों को मिल रहा है क्योंकि हम लोगों करना यहां पर प्रीमियम बर रही है देखे है प्रीमियम कितना ऊपर चला गया इसलिए जो है थुरबात हम लोग को प्राफिट चल रहा है अभी यह ज़रूरी नहीं कि डे हाई को ब्रेक आउट किया मतलब और बी जादा ऊपर जो profit दिख रहा है न यह सारा का profit जाने में बिल्कुल भी time नहीं लगता है वो सब आप लोग उने देख लिया है बड़े time frame के हिसाब से market को थो बहुत falling करने में ज्यादा interested feel होगा तो इसलिए हम लोग risk नहीं ले सकते हैं दोस्तों निकलना पड़ेगा यहाँ परीमियम कितना तेजी से बढ़ना फिट से चालू कर रहा है यहाँ पर और भी कुछ quantity हम लोग square off कर देंगे देखिए नीचे के level पर भी हम लोगों ने लिया हुआ है ना तो उसके हिसाब से profit इतना है मिल पाए नीचे के level के हिसाब से ठीक है एकजिट करेंगे और भी 100 quantity quantity को exit करते रही है निकलते रही है मार्केट से जादा रिस्क लिए को फाइदा नहीं है देखिए 7000 का profit हो गया ना सारे आट 9000 तक चला गया तो यहाँ पर देखिए थोड़ा बहुत जो है ना मार्केट अलग टैप का हैंट सब दे रहा है देख यहाँ पे properly मैंने recent low to high को सही तरीके से mark out किया 0.3 पे buying किया और यह result आप लोगों के सामने में है ठीक है क्या मैं बहुत ज्यादा कुछ यूज कर रहा हूं trading के लिए नहीं कुछ कुछ जो simple चीज़े जो आप लोग भी यूज कर सकते हैं लेकिन हां आपको ध्यान डखना प करना पड़ेगा market इतना easy तरके से दोस्तों पैसा देता नहीं है इस बात कर ध्यान रखेगा आप लोग ठीक है किस तरीके से fall दुबारा से करना start कर दिया market यहाँ पे निकलने का plan करेंगे हम लोग सही गया na quantity square of करके हम लोग ने अब अगर quantity square of नहीं करते तो साइद हम लोग जो है ना market से बाहर हो चुके हैं जो भी profit मिला इसको heavily रखी अपने पास में next time अगर कभी loss भी हो जाए ना तो यही सब profit जाएगा अपना pocket से कुछ नहीं जाने वाला है मिलते एक next rate के साथ में एक new fresh education के साथ में वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का